जय हिंद दोस्तों, class 12th mathematics relation function में आपका स्वागत है। दोस्तों कल हमने एक्सरसाइज 1.1 का एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर, एक का एक, दो और तीन बताए थे। आज आपको चार नंबर बताते हैं। कोशिश यह करेंगे कि आज एक नंबर में जो है आपको ये चार पाँच ठो सवाल है, इसको ख़त्म कर दिया जाए। दोस्तों Relation Function जो है class 12 के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर होता है, इसे ध्यान से समझें। बहुत जगह आपको जो है ये आपको बाद में पढ़ाने के चक्कर में छोड़ दिया जाता है, आप इसे ध्यान से देखें और समझें। Relation Function बहुत ही इजी है दोस्तों, सिर्फ इसका जो है आपको लैंग्वेज समझना पड़ेगा। अगर लैंग्वेज समझ जाते हैं तो ये चैप्टर बहुत ही इजी लगेगा। साथ ही दोस्तों अगर आप लोग इस चैनल पर नए आते हैं तो नीचे में सब्सक्राइब का लाल बटन होगा, उसे दबा दें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको जो भी वीडियो हम बनाते हैं वो आपको मिल सके। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। ठीक है दोस्तों, अब प्रमोशन वाला बात हो चुका, अब आते हैं क्लास पर। क्लास ये है कि समस्त पूर्णांक के सेट जेड में, जेड मतलब होता है पूर्णांक संख्या, जेड में आर बराबर है X Y such that X minus Y एक पूर्णांक है। हमें चेक करना है कि यह रिफ्लेक्सिव है कि नहीं, सिमेट्रिक है कि नहीं और ट्रांजिटिव है कि नहीं। तो पहला चेक हम करेंगे रिफ्लेक्सिव है कि नहीं। दोस्तों यहाँ पर लिखना पड़ेगा for reflexive, for reflexive. Reflexive के लिए क्या रूल है, तो आप लोग जानते हैं रिफ्लेक्सिव के लिए दोनों समान होना चाहिए, यानी फॉर रिफ्लेक्सिव वाई की जगह आपको क्या देना पड़ेगा, एक्स देना पड़ेगा, और ये देखना पड़ेगा कथन सत्य होता है कि नहीं। अगर कथन सत्य होता है तब तो आपको रिफ्लेक्सिव है, अगर कथन सत्य नहीं होता है तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। तो for reflexive X X belongs R, reflexive होने के लिए चाहे तो एक्स एक्स बिलोंग्स आर या तो वाई वाई बिलोंग्स आर होना चाहिए। तो एक्स एक्स बिलोंग्स आर, तो that is अर्थात अगर एक्स एक्स आर में होगा तो इसका मतलब है एक्स तो एक्स है ही है और वाई के स्थान पर क्या है एक्स, यहाँ पर बैठाना पड़ेगा। That is x घटा एक्स, तो एक्स घटा एक्स क्या चीज़ होता है जीरो, एक पूर्णांक है। एक्स घटा एक्स क्या हुआ जीरो, तो जीरो एक पूर्णांक है, आप लोग को पता है जीरो क्या चीज़ है, पूर्णांक संख्या है। तो ये बात सही है, एक्स घटा एक्स एक पूर्णांक संख्या है, यह बात सही है, तो इसलिए यह रिफ्लेक्सिव है। अगर ये सही नहीं होता ना तो रिफ्लेक्सिव नहीं होता, इसलिए यह रिफ्लेक्सिव है। बताइए कितना हल्का है। अगर ये कथन सही हो, हुआ तो रिफ्लेक्सिव है, और कथन गलत रहा तो रिफ्लेक्सिव नहीं है। अब सिमेट्रिक का बात करते हैं, फोर सिमेट्रिक, फोर साइमेट्रिक। देखिए साइमेट्रिक का क्या रूल है कि एक्स वाई का जो कथन है वो अगर सत्य है तो उसका उल्टा वाई एक्स का कथन भी अगर सत्य होता है, एक्स वाई का कथन जो है उसका उल्टा वाई एक्स का कथन भी अगर सत्य है कथन के अनुसार से तो साइमेट्रिक है। तो देखिए फोर साइमेट्रिक में क्या रूल है, एक्स वाई बिलोंग्स आर. अगर एक्स why are में है तो इसका मतलब है कैसे हम लिखेंगे, जैसे एक्स why are में है तो कैसे लिखते हैं, X Y belongs R that is, इसका मतलब क्या हुआ, एक्स घटा वाई एक पूर्णांक है, जो कि आपको दिया हुआ है, एक्स घटा वाई एक पूर्णांक है। अब बताइए एक्स घटा वाई अगर पूर्णांक है तो इसमें माइनस अगर हम कॉमन ले लेते हैं, माइनस कॉमन ले लीजिए, वाई घटा एक्स एक पूर्णांक होगा। अगर x घटा y पूर्णांक है तो y घटा x तो पूर्णांक होगा। अरे पाँच घटा मान लीजिए चार है तो पाँच घटा चार क्या हुआ, एक, जो कि पूर्णांक संख्या है कथन के अनुसार से। तो चार घटा पाँच माइनस एक वो भी तो पूर्णांक संख्या है, बराबर हो या ना हो उससे कोई मतलब नहीं, पूर्णांक संख्या तो है। समझ में आया कि नहीं? क्वेश्चन कह रहा है कि एक्स वाई अगर आर में है तो उसका मतलब है एक्स घटा वाई एक पूर्णांक है। समझ में आया बात? तो उस हिसाब से अगर तर्ज पर बैठाते हैं एक्स वाई बिलोंग्स आर, तो इसका मतलब होता है एक्स माइनस वाई एक पूर्णांक है, माइनस कॉमन लीजिए, वाई माइनस एक्स एक पूर्णांक है, तो वाई माइनस एक्स अगर पूर्णांक है तो इसलिए वाई एक्स बिलोंग्स आर, तो एक्स वाई भी आर में हो गया और वाई एक्स भी आर में हो गया, तो सो इट इज साइमेट्रिक, इसलिए यह साइमेट्रिक है, इसलिए यह साइमेट्रिक है। साइमेट्रिक समझ में आ गया बात। रिफ्लेक्सिव तो क्लियर ही हो गया, साइमेट्रिक क्लियर हो गया कि अगर एक्स why are में है तो उसका उल्टा भी उसमें है तो वो साइमेट्रिक है। ठीक है, अब आइए ट्रांजिटिव का बात। Four transitive, four transitive, four transitive में क्या करेंगे, X Y belongs R. X Y belongs R का मतलब क्या हुआ कि एक्स घटा वाई एक पूर्णांक है। ठीक है, Y Z belongs R, Y Z belongs R, इसका मतलब क्या हुआ, वाई घटा जेड एक पूर्णांक है। ध्यान समझिएगा, देखिए एक्स वाई बिलोंग्स आर है, इसका मतलब है एक्स घटा वाई पूर्णांक है, वाई जेड बिलोंग आर है तो वाई घटा जेड पूर्णांक है। अब बताइए दो पूर्णांक संख्या का जोड़ भी पूर्णांक होता है, अगर एक्स घटा वाई पूर्णांक है, वाई घटा जेड पूर्णांक है, इसलिए एक्स घटा वाई प्लस वाई घटा जेड एक पूर्णांक है, एक पूर्णांक है। एक्स घटा वाई और प्लस वाई घटा जेड भी पूर्णांक होगा, तो minus Y plus Y cut गया, बचा क्या, एक्स माइनस जेड एक पूर्णांक है। अब x माइनस जेड अगर पूर्णांक है, देखिए यहाँ पर एक्स वाई अगर आर में है तो लिखते हैं एक्स घटा वाई पूर्णांक है, वाई जेड अगर आर में है तो लिखते हैं वाई घटा जेड पूर्णांक है। और अगर आपको ऐसे कोई पूछ देगा कि एक्स घटा वाई एक पूर्णांक है तो इसका मतलब हुआ X Y belongs R, Y घटा जेड एक पूर्णांक है इसका मतलब हुआ वाई जेड बिलोंग्स आर. और यहाँ पर होता है एक्स घटा जेड एक पूर्णांक है तो इसलिए इसका मतलब क्या हुआ एक्स जेड बिलोंग्स आर. देखिए एक्स वाई भी आर में है, वाई जेड भी आर में है और एक्स जेड भी आर में है, तो यह क्या हो गया, ट्रांजिटिव हो गया। एक्स वाई भी सत्य है, वाई जेड भी सत्य है और एक्स जेड भी सत्य है, तो क्या हो गया, इसलिए यह ट्रांजिटिव है, इसलिए यह ट्रांजिटिव है। बस इतना लिख देना है। तो ये रिफ्लेक्सिव भी हुआ, सिमेट्रिक भी हुआ और ट्रांजिटिव भी हुआ। दिमाग में अगर आ गया होगा तो इसे आराम से देख करके जरूर लिख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँच का ए देखिए, इसमें आपको पांच सवाल है। पाँच का ए नंबर देखिए, आपको धीरे धीरे रिलेशन बहुत ही सुंदर समझ में आने लगेगा दोस्तों, लेकिन आप रेगुलर देखिए और इसे लिख जरूर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, एक्स वाई आर बराबर दिया X Y such that X तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। अब बताइए, अगर रिफ्लेक्सिव का बात होगा तो एक्स एक्स लेंगे, सिमेट्रिक का एक्स वाई वाई एक्स लेंगे, ट्रांजिटिव का एक्स वाई वाई जेड और एक्स जेड लेंगे। तो पहले रिफ्लेक्सिव का बात करते हैं। फोर रिफ्लेक्सिव, फोर रिफ्लेक्सिव क्या होगा, X comma X belongs R. अब देखिए दोस्तों, इसका मतलब क्या हुआ, वाई भी एक्स है और एक्स तो एक्स ही है। तो अब इसका भाषा पर बिठाइए और सही कथन बुझाता है कि गलत बुझाता है आपको चेक करना है। देखिए एक्स तथा एक्स, वाई की जगह देंगे ना एक्स, एक्स तथा एक्स एक ही स्थान पर कार्य करता है। बताइए सही है कि नहीं? आप वहीं कार्य करते हैं जहां आप कार्य करते हैं, क्या ये सही है कि गलत है? आप वहीं कार्य करते हैं जहां आप कार्य करते हैं, तो ये सही है। तो एक्स एक्स बिलोंग्स आर मतलब क्या हुआ, एक्स तथा एक्स एक ही स्थान पर कार्य करता है, ठीक है। मान लीजिए, जैसे मान लीजिए आपका नाम राम है, राम तथा राम एक ही स्थान पर कार्य करता है, तो सही है, तो यह रिफ्लेक्सिव है, कथन सही है ना, तो यह रिफ्लेक्सिव है। और कथन गलत हो जाता तो ये आपको रिफ्लेक्सिव नहीं होता। अब फोर साइमेट्रिक में आइए, फोर साइमेट्रिक, कितना सुंदर क्वेश्चन, फोर साइमेट्रिक। अब देखिए साइमेट्रिक में क्या है, एक्स वाई बिलोंग्स आर. अब इसका मतलब क्या हुआ, तो अगर एक्स वाई आर में है तो इसका मतलब हुआ कि एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। अब इसका मतलब लिख दीजिए, एक्स वाई बिलोंग्स आर का मतलब क्या दिया है आर में, देखिए आर बराबर दे दिया है, एक्स वाई अगर है तो उसका मतलब होता है एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। अब वाई जेड दे देंगे तो वाई तथा जेड एक ही स्थान पर कार्य करता है, समझे बात नहीं। तो एक्स वाई बिलोंग्स आर का मतलब क्या हुआ, एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है, एक ही स्थान पर कार्य करता है। एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। तो अब इसको पलट के बोलिए कि पलट के सही होता है कि नहीं, इसलिए वाई तथा एक्स एक ही स्थान पर कार्य करता है। एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है, तो इसका मतलब क्या है, वाई तथा एक्स भी एक ही स्थान पर कार्य करेगा। अब अगर वाई तथा एक्स अगर एक स्थान पर कार्य करता है, इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए वाई एक्स बिलोंग्स आर. अगर एक्स वाई बिलोंग्स आर है, इसका मतलब है एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। अब इसका इसका कथन को पलट करके बोलिए कि कथन का पलट करके भी सही होता है तो, तो पलट करके ये भी तो सही होगा। तो पलट करके बोले तो वाई था एक्स एक भी एक ही स्थान पर कार्य करता है। जैसे मान लो राम और श्याम एक ही स्थान पर काम करता है, और श्याम और राम एक ही स्थान पर काम करता है, एक ही बात है कि नहीं? तो एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है और वाई तथा एक्स एक ही स्थान पर कार्य करता है, तो एक ही एक ही न कथन हुआ, समझे? तो इसका मतलब है वाई एक्स भी आर में होगा, तो एक्स why are में है उसका उल्टा भी तो आर में हो गया, कथन सत्य होने के कारण, तो इसीलिए यह साइमेट्रिक है, इसलिए यह साइमेट्रिक है। इस आपको क्या बोल रहे हैं, भाषा समझ में आने लगेगा तो रिलेशन समझ जाइएगा, इसलिए यह साइमेट्रिक है। अब आ जाइए फोर ट्रांजिटिव में, फोर ट्रांजिटिव माने संक्रमक के लिए फोर ट्रांजिटिव। तो पहले बात करेंगे X Y belongs R. X Y belongs R, इसका मतलब क्या हुआ, एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है, कार्य करता है। एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है। अब देखिए, अब वाई जेड बिलोंग्स आर करेंगे तो वाई जेड बिलोंग्स आर, तो इसका मतलब एक्स एक्स वाई अगर आर में है तो एक्स तथा वाई एक स्थान पर कार्य करता है। और वाई जेड बिलोंग्स आर मतलब क्या हुआ, वाई तथा जेड एक ही स्थान पर कार्य करता है। ठीक है, एक्स वाई बिलोंग्स आर तो एक्स तथा वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है, वाई जेड बिलोंग्स आर तो वाई तथा जेड एक ही स्थान पर कार्य करता है। तो अब अब देखिए एक्स और वाई एक ही स्थान पर कार्य करता है, वाई और जेड भी एक स्थान पर कार्य करता है, तो इसका मतलब क्या है, एक्स और जेड भी तो एक ही स्थान पर कार्य करता है, इसलिए एक्स तथा जेड एक ही स्थान पर कार्य करता है, समझे। इसलिए X Z belongs R, X Y भी आर में है, वाई जेड भी आर में है और एक्स जेड भी आर में है, क्योंकि ये कथन सत्य हो गया। तो तीनों बात जो फॉलो कर रही क्या हुआ, ट्रांजिटिव है, इसलिए यह ट्रांजिटिव है, लिख दीजिए, इसलिए यह ट्रांजिटिव है। समझ में आया बात? तो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है। क्लियर? तो आपको दो क्वेश्चन बताए हैं, छोटा वीडियो इसलिए बनाते हैं कि आप लोग को समझ में आएगा, लंबा वीडियो बनाने पर आप लोग को जो है रिपीट करके देखने में भी समस्या हो जाएगा। तो आप इसे रिपीट रिपीट करके देख लें और दिमाग में अटा लें, ठीक है। धीरे धीरे आपको रिलेशन का सब समस्याएं सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएंगे और वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा तो आपको रिलेशन अच्छा समझ में आएगा। रिलेशन थोड़ा सा ज़रूर हार्ड है, लेकिन उतना हार्ड नहीं है कि नहीं समझ पाइएगा, ठीक है। ठीक है, ओके, बेस्ट ऑफ लक।